तो hello dear students and friends, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं UPPSC Pre Examination 2024 के बारे में। आपको बता दें कि यूपीपीएससी यानी पब्लिक सर्विस कमीशन आपके रिगार्डिंग आपके नए प्रकार के वैकेंसी को जारी किया गया है, जिसमें कि आपके क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया है, एज लिमिट क्या क्या रखा गया है, किस किस प्रकार के पोस्ट को रखे गए हैं, सभी तमाम जानकारी को यहाँ पे देंगे। तो वीडियो पे बने रहिएगा, कंप्लीट वीडियोस को वॉच कीजिएगा। यदि कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियोस की ओर। और स्टूडेंट्स, आप सभी दोस्तों से, सभी दोस्तों भाइयों से अपील रहेगा कि वीडियोस अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियोस को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि यूनियन आपके Uttar Pradesh public service commission के द्वारा जारी किया गया है। ये आपके कंबाइंड स्टेट और अपर सबऑर्डिनेट सर्विस पीएससी पीसीएस के रिगार्डिंग एग्जामिनेशन है। यहाँ पे आपके जो फॉर्म होंगे वो एक एक दो हज़ार चौबीस से लेकर उनतीस एक दो हज़ार चौबीस के बीच में फॉर्म को भरा जाएगा। और इसका जो सबमिशन है ऑनलाइन एप्लीकेशन का वो दो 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 हज़ार चौबीस का समय दिया गया है। और आपके इसके जो भी करेक्शन होंगे, मॉडिफिकेशन होंगे, उसके लिए आपको नौ दो दो हज़ार चौबीस तक आपके क्या होंगे, करेक्शन आपको किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बात कर लेते हैं यहाँ पे आपके और भी बचे हुए जानकारी के बारे में। आपका जो फॉर्म होगा वो कैसे कैसे क्या भरना है, तो आप सिंपल आपको सबसे पहले आपके अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा आपके उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के official website पे। और उस रजिस्ट्रेशन के बाद आपको वन टाइम ओटीपी, आपके वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन के बाद आपका फॉर्म भरने का आपको मौका दिया जाएगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है ये आप किसी भी चैनल के माध्यम से जाकर देख सकते हैं। अगर नहीं जानते हैं तो हमें बताइएगा, हम आपको अच्छे से समझा देंगे। बात करते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी जो लगेगा वो आपका कह सकते हैं वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का फीस लगेगा आपके अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस और अदर बैकवर्ड क्लासेज यानी ओ बी सी के लिए। ट्राइबल कैंडिडेट जो होंगे, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स होंगे, उनको पैंसठ रुपये का फीस लगेगा। और जो डिसेबल्ड कैंडिडेट होंगे उनको पच्चीस रुपये का फीस देना होगा। जो एक सर्विस मैन होंगे उन, उन्हें भी पैंसठ रुपये का फीस देना पड़ेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, बात कर लेते हैं यहाँ पे आपके नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में। तो टोटल जो है यहाँ पे दो सौ बीस वैकेंसी दिए गए हैं और इस दो सौ बीस वैकेंसी के आधार पे क्या होगा, आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। ठीक है, और इसमें अगर देखेंगे सभी प्रकार के अलग अलग पोस्ट के बारे में भी डिटेल दिया गया है। अगर अगर उसे देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से एक एक चीज़ को पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट बढ़ते हैं यहाँ पे आपके अदर जानकारी के बारे में। आपको यहाँ पे बता दें कि आपका यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्शन जो होगा वो किस प्रकार से रहने वाला है, वो क्या क्या होगा। तो देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में भी समझे तो यहाँ पे देखिएगा, जैसे पहला पोस्ट है एक स्टैटिकल ऑफिसर के रिगार्डिंग, जो कि आपका यहाँ पे यूपी एग्रीकल्चर सर्विस में है। और इसका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो पोस्ट ग्रेजुएट मांगा गया है मैथमेटिक्स और मैथमेटिकल स्टैटिक्स में। ठीक है, और स्टैटिकल और एग्रीकल्चर स्टैटिक्स में भी आपके पास यदि पोस्ट ग्रेजुएशन का डिग्री है तो इसके लिए एलिजिबल है। असिस्टेंट कंट्रोलर के लिए आपका किसी भी यूनिवर्सिटी से आपके पास लॉ का डिग्री होना चाहिए। और बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट आपका जो पोस्ट है वो मैनेजमेंट ऑफिसर के रिगार्डिंग है और सब रजिस्ट्रार के रिगार्डिंग लॉ ग्रेजुएट मांगा गया है। मैनेजमेंट ऑफिसर के रिगार्डिंग आपके बैचलर डिग्री मांगा गया है आपके लॉ में, और या फिर डिप्लोमा, और साथ ही साथ डिप्लोमा इन होटल मैनेजमेंट भी आपके पास मांगा गया है एंड कैटरिंग टेक्नोलॉजी। ठीक है, assistant director regarding post graduate art science और कॉमर्स एंड टेक्नोलॉजी, कॉमर्स और टेक्नोलॉजी फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन, इसमें अगर आपका पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड भी है, जैसे कि for the post of DSP, DSP के पोस्ट के लिए ये इस प्रकार के फिजिकल स्टैंडर्ड रखे गए हैं। और for the post of district commandant home guard के रिगार्डिंग आपके जो फिजिकल आपके कह सकते हैं कि मेजरमेंट है वो यहाँ पे रखा गया है। ठीक है, जो कि आप यहाँ से पढ़ सकते हैं।
For the post of subordinate sub superintendent of jail, jail superintendent के रिगार्डिंग भी कुछ फिजिकल मेजरमेंट यहाँ पे रखे गए हैं और एक्साइज इंस्पेक्टर के रिगार्डिंग भी कुछ फिजिकल मेजरमेंट यहाँ पे रखे गए हैं और जो आपके डिप्टी जेलर है उसके रिगार्डिंग भी फिजिकल मेजरमेंट यहाँ पे रखे गए हैं, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। जो कैंडिडेट शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते होंगे उनके लिए मेल के रिगार्डिंग 160 सेंटीमीटर और फीमेल के रिगार्डिंग एक सेंटीमीटर का आपका हाइट रखा गया है, ये यहाँ पे अलग से स्पेसिफाई कर दिया गया है। आपका जो एज लिमिट है वो इक्कीस से लेकर पचपन ईयर के बीच में मैक्सिमम होना चाहिए और साथ ही साथ आपका जो पचपन ईयर मतलब सभी के लिए नहीं है, ये इक्कीस से लेकर चालीस ईयर के बीच में सभी के लिए है। और आपका जो एज लिमिट होगा वो जुलाई एक दो हज़ार चौबीस से सारे एज लिमिट को आपके काउंट किया जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। यदि आपका एज दो जुलाई उन्नीस सौ चौरासी से लेकर एक दो हज़ार जुलाई एक दो हज़ार तीन के बीच में यदि आपका डेट ऑफ बर्थ पड़ रहा है तो क्या होते हैं, इसके लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। समझ में आ रहा होगा आपको। दो जुलाई उन्नीस सौ चौरासी से लेकर आपका जो डेट ऑफ बर्थ है एक जुलाई एक दो हज़ार तीन के बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ पड़ रहा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं, ठीक है। जो एज रिलैक्सेशन है जो गवर्नमेंट के रूल्स के अनुसार वो यहाँ पे भी दिए जाएंगे। सारी तमाम जानकारी आपको मिल गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं यहाँ पे आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो यहाँ पे तीन चरण में आपके सिलेक्शन प्रोसेस को रखे गए हैं। पहला जो सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है वो आपका स्टूडेंट्स आपका सबसे पहले प्री एग्जामिनेशन होंगे, ठीक है। प्री एग्जामिनेशन होने के बाद क्या होगा, आपका जो होगा मेन्स एग्जामिनेशन होगा। आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो तीन फेज में होंगे। पहला प्री एग्जामिनेशन होगा, फिर मेंस होगा, फिर आपके वाइवा वॉइस जिसे कि हम पर्सनालिटी टेस्ट और इंटरव्यू कहते हैं। आपके प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मेंस एग्जामिनेशन कन्वेंशनल टाइप जो, जो कि रिटन एग्जामिनेशन होंगे और वाइवा वॉइस में आपके सिंपल इंटरव्यू होगा। प्री एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग अगर आप सिलेबस को देखें, आपके प्री एग्जामिनेशन जो होंगे इसमें आपके जितने भी पेपर होंगे वो दो सौ मार्क्स के प्रत्येक होंगे और दो घंटे का आपको यहाँ पे समय आपको दिया जाएगा, ठीक है। क्या क्या सब्जेक्ट होंगे वो हम आपके आगे बात करेंगे। और नेक्स्ट जो है आपका मेंस एग्जामिनेशन, मेंस एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग जो सब्जेक्ट है टोटल आठ सब्जेक्ट आपके होंगे, यहाँ पे आठ पेपर होंगे और सभी दो सौ दो सौ मार्क्स के होंगे, जिसमें कि पहला हिंदी होगा, फिर एससी होगा, फिर आपके जनरल स्टडी का first second third fourth fifth and six paper का एग्जामिनेशन होगा, जो कि कन्वेंशनल टाइप होगा। आपको वहाँ पे रिटर्न में एग्जामिनेशन होंगे, कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होगा। बात करते हैं पर्सनल इंटरव्यू के रिगार्डिंग, इसमें आपका general awareness, intelligence, character expression, ये सभी चीज़ से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। प्री एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग जो पहला पेपर होगा जनरल स्टडीज वन का, जो कि दो सौ, दो सौ मार्क्स के होंगे, दो घंटे का समय दिया जाएगा, ऑब्जेक्टिव पेपर होंगे। और नेक्स्ट फिर आपका इसी में आपका पेपर टू भी होगा, जो कि आपका जनरल स्टडी का होगा, दो सौ मार्क्स का होगा और आपके इसमें भी आपको ऑब्जेक्टिव पेपर से ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ ही साथ आपका क्लास टेंथ लेवल का एलिमेंट्री मैथमेटिक्स से भी क्वेश्चन होंगे और आपके पास इंग्लिश से या फिर हिंदी से भी क्वेश्चन हो सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। और नेक्स्ट बात करते हैं जो आपका सिलेबस है आपके मेंस एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग, वो हिंदी का सिलेबस यहाँ लिखा गया है, एससी का सिलेबस यहाँ दिया गया है और जनरल स्टडीज पेपर वन का सिलेबस है यहाँ पे। फिर नेक्स्ट देखेंगे उसी प्रकार से पेपर टू और लास्ट आपका जो पेपर सिक्स तक है उसका सिलेबस यहाँ पे टोटल यहाँ पे स्पेसिफाई किया गया है, जो कि आपको समझ में आया होगा।
नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस सभी कुछ होने के साथ साथ आपको समझ में आ गया होगा कि अब यहाँ पे आपको सैलरी पर आपको कितने दिए जाएंगे, सैलरी कितने मिलेंगे, सभी तमाम जानकारी अब यहाँ आपको देने वाले हैं। तो आप सभी लोग देख रहे होंगे यहाँ पे आपके जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे दिखा गया है। लिखा गया है यहाँ पे the detail of post of including combined state और upper subordinate service examination carrying pay scale of six pay commission 9300 से 3400 गेट्स आपका rupees forty six hundred grade pay except Naik Subedar who has grade pay बयालीस सौ, ठीक है। देखिए आपको छियालीस सौ ग्रेड पे का होगा, यानी कह सकते हैं कि बेसिक सैलरी जो होगा आपका वो कितना होगा, सिक्सटी फोर्टी सिक्स थाउजेंड होगा, प्लस इसमें अदर अलाउंसेस होंगे जो कि आपका स्टार्टिंग का सैलरी लगभग आपका सेवेंटी के प्लस आपका रहने वाला है, ठीक है। और जो स्टूडेंट्स जिनका आपका जो तहसीलदार के लिए यानी नायब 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 तहसीलदार के लिए फॉर्म भरेंगे उनका बयालीस सौ ग्रेड पे होगा, जो कि आपका बेसिक पे बयालीस हज़ार रुपया होगा और इसमें अदर अदर अलाउंसेस भी होंगे जो कि आपका स्टार्टिंग का ही सिक्सटी के प्लस आपका रहने वाला है, ठीक है। तो ये इस प्रकार के क्या होंगे आपको यहाँ पे सैलरी स्ट्रक्चर यहाँ पे दिए जाएंगे जो कि आपको समझ में आया होगा। अगर आप पोस्ट को देखेंगे तो यहाँ से एक एक पोस्ट को भी अच्छे से समझ सकते हैं, जैसे deputy collector, deputy superintendent police, block development officer, ये सभी प्रकार के पोस्ट है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट सभी आपको समझ में आया होगा एक एक जानकारी। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हुआ होगा, अगर हमारे द्वारा कोई गलती होगी होगी तो आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम आपके हर एक कमेंट का जवाब देंगे और उस गलती को सुधारने का भी प्रयास करेंगे। और कोई डाउट होगा तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स चलिए इस वीडियो को रखते हैं यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको फिर से बोलते हैं, अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर पूछें, हम आपके एक एक कमेंट का जवाब देंगे। सभी जानकारी जो हमने थंबनेल में बताई थी वो आपको समझ में आया होगा। अगर काम की बात करें तो सब सभी प्रकार के अलग अलग पोस्ट है, सभी के अलग अलग काम है। मैनेजमेंट का काम क्या होता है, जो भी प्रकार जिस प्रकार के मैनेजमेंट वहाँ पर होते हैं उनको मैनेज करना होता है, सभी दस्तावेजों को सही रखना होता है। रजिस्ट्रार का काम क्या होता है, उनका कागज पत्र का ही काम होता है। असिस्टेंट डायरेक्टर का भी काम वही होता है, उनका कागज पत्र का ही काम होता है, ठीक है। तो सभी को समझ में आया होगा। तो आपको रखते हैं इस वीडियो को, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.